दरवाजा खटखटाकर मांगा पानी, फिर पिता के सामने ही बेटी का किया गैंगरेप। बिहार में हैवानियत के तांडव का मामला सामने आया है। यहाँ एक पिता को बंधक बनाकर एक बेटी से गांव के ही छह दरिंदों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। वहीं गैंगरेप करने वालों के हौसले इतने बुलंद थे कि उन्होंने बाप को ही धमकी दे डाली कि किसी को भी इस घटना के बारे में बताया तो वो जान से मार देंगे। वहीं पीड़िता के पिता ने बताया कि गाँव के ही छह युवकों ने देर रात दरवाजा खटखटाया और पीने के लिए पानी मांगा। पिता ने सोचा कि शायद कोई प्यासा बाहर खड़ा है। उसने दरवाजा खोला तो बाहर उसी के गांव के छह युवक खड़े थे। इसके बाद सभी ने उन्हें बंधक बना लिया। वहीं पीड़िता के पिता ने आगे बताया कि वे उन्हें बंधक बनाकर उनकी बेटी को आधा किलोमीटर दूर ले गए और उनके ही सामने उनकी बेटी के साथ दुष्कर्म किया। इसके बाद दरिंदों ने धमकी दी कि अगर किसी को भी जानकारी दी तो जान से मार देंगे। वही घटना के बाद उनकी बेटी ने उनके हाथों में बंधी रस्सी को खोला। वही हम आपको बता दें, घटना सोमवार मंगलवार के दरमियान रात की है। बुधवार को पीड़िता ने कोटवाड़ी पुलिस में बयान दर्ज कराया। इसके बाद पुलिस ने सभी आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी शुरू कर दी। ये घटना बिहार के किशनगंज जिले की है। 19 साल की पीड़िता को मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल किशनगंज भेजा गया। वहीं एसपी कुमार आशीष ने घटनास्थल पर पहुंचकर पीड़ित परिजन व ग्रामीणों से मामले की जानकारी ली है।